भाई डिटेल तो बहुत सारे हैं, ऐसे ऐसे स्पॉइलर हैं जो पूरे मूवी का मजा किरकिरा कर देगा, लेकिन सिर्फ तुम लोगों के लिए बिना स्पॉइलर के बात करेंगे उन सात डिटेल्स को लेकर जो हो सकता है तुमने मिस कर दिया हो। अरे का भाई साहब, वीडियो में सात बता रहे हो, टाइटल में पांच लिखा हुआ है, कहना क्या चाहते हो? वो क्या है ना, टॉप फाइव लिखने से चीजें सेक्सी लगती हैं। तो सबसे पहले ट्रेलर के स्टार्टिंग में हम लोग एक फाइटर जेट को पहाड़ों के ऊपर किसी को ढूंढते हुए देख सकते हैं, जिसके बाद नेक्स्ट शॉट में एक बंदे की बॉडी को नदी में बहते हुए दिखाया है, जो कि पापा एस आर के वाला कैरेक्टर लग रहा है, जिनका नाम है विक्रम राठौर। अब जब इनके बॉडी को कैरी करके ले जाया जा रहा था, तब उनके हाथों पे तुम्हें एक खाली खून खून ही दिखेगा और कुछ नहीं है, जो कि हमारा पहला डिटेल यहीं से आता है, जहां नोटिस करोगे तो इनकी किसी भी उंगली में तुमको कोई भी अंगूठी नजर नहीं आएगा। यहाँ तक कि पूरे ट्रेलर में तुम्हें एस आर के के इतने सारे अवतार में से किसी के हाथ में भी कोई भी अंगूठी नजर नहीं आएगा, सिवाय इस मेट्रो वाले गंजे एस आर के को छोड़ के। उनके दोनों हाथों में दो अंगूठी है, वो भी शेर का मुंह बना हुआ, जिससे एक अलग पर्सनैलिटी बन जाता है इनका। एक सवाल भी उठता है कि आखिर ये बंदा है कौन, मतलब टोटल कंफ्यूजिंग वाला चीज है ये। जैसे कि विक्रम राठौर यानी पापा एस आर के के हाथों में तुम्हें एक टैटू देखने के लिए मिलेगा, लेकिन आजाद राठौर मतलब बेटे के हाथों में ऐसा कोई टैटू नहीं है। एंड यहाँ पर गंजा एस आर के हाथों में भी कोई भी ऐसा टैटू नहीं है, मतलब एक सिमिलरिटी समझ रहे हो। लेकिन वो गंजा क्यों हुआ, किस लिए उसने ऐसा नोटिस करने वाला अंगूठी पहना, कुछ समझ में नहीं आ रहा। खाली ये पता है कि ये भाई साहब तो विक्रम राठौर नहीं हो सकते, बिल्कुल नहीं, कतई नहीं। फिर इसके बाद इस टेंट वाले सीन में चले आओ, यहाँ पर एक बार साइड में देखो, देख सकते हो दो वेस्ट बंगाल टोपोग्राफी मैप देखने के लिए मिलेगा, जो कि ये बताता है कि यहाँ पर भी कुछ ऐसे इवेंट देखने के लिए मिलेंगे हमें। मूवी के अंदर कुछ ऐसा बम फूटेगा यहाँ पर, नहीं तो फालतू में ये लोग क्यों इसको मॉनिटर करेंगे ना। हो सकता है एस आर के यहाँ पर भी कुछ बड़ा प्लान कर रहे हो, हो सकता है, देखना पड़ेगा। इसके बाद जब काली यानी विजय सेतुपति का एंट्री होता है तो यहाँ पे एक सोल्जर टाइप बंदे के आंखों में गोली लगते हुए दिखाया है। एंड इसी भाई साहब को आगे जाकर इस सीन पे तुम लोग देख सकते हो, देखो यहाँ पे आंखों में पट्टी लगा हुआ है, विक्रम राठौर के साथ मिलकर काम कर रहा है ये बंदा। एंड हो सकता है ये आंख में गोली लगने वाला सीन इसी जगह पर हुआ हो जहां पे विक्रम राठौर पहले अपनी टीम के साथ मिशन पे गए थे। फिर यहाँ पर आगे एक पूरे कॉलोनी को तबाह होते हुए जो दिखाया है, यहाँ पर अगर अच्छे से नोटिस करोगे सामने केमिकल फैक्ट्री तुमको नजर आएगा। यहाँ पर आग लग चुका है, जिससे ये समझ में आ रहा है कि इस फैक्ट्री के अंदर कुछ ऐसा जहरीला गैस था जिसके निकलने से ज्यादातर बच्चे मारे गए, जो कि आगे इस सीन पे साफ साफ नजर आता है। खाली बच्चों को ही इफेक्ट कर रहा है ये चीज, और बच्चे होते हैं भाई देश के भविष्य, तो बच्चे अगर नहीं रहे तो फ्यूचर खत्म हो जाएगा किसी भी देश का। अब देश के भविष्य को खतरा हो ऐसे चीज को तो हम वेपन की तरह ही देखेंगे ना, तो इसलिए हम इसको एक बायो वेपन की तरह मान सकते हैं, जो आगे जाके क्लियर भी होता है जब इस सीन पे तुम विजय सेतुपति के ड्रीम प्रोजेक्ट के बारे में जानते हो, जो कि हमको पता है कि ये बंदा पहले एक वेपन डीलर रह चुका है या अभी भी है, लेकिन अभी आज के टाइम पे ये कुछ ऐसा एडवांस वेपन बनाना चाहते हैं जिसका मुकाबला किसी के पास ना हो, जो कि कलयुग के हिसाब से बायो वेपन से बढ़कर कुछ नहीं। एंड ये चीज कंफर्म भी हो जाएगा इस बैकग्राउंड में चलते प्रेजेंटेशन से, जहां तुम्हें केमिकल फैक्ट्री का इमेज देखने के लिए मिलेगा। एंड यहाँ पे जो थ्योरी बनता है भाई तुम वो समझ ही जाओगे। इसके बाद के एक सीन में विजय सेतुपति को एक घर में एक लड़की को उठा के फेंकते हुए दिखाया है, जो कि और कोई नहीं विक्रम राठौर की लव इंटरेस्ट दीपिका पादुकोण ही लगता है। कैसे समझाता हूँ, यहाँ पर नीचे देखो जो कारपेट बिछा हुआ है, इसमें जैसे पैटर्न बना है ना, ठीक वैसा ही पैटर्न इस सीन में देखने मिलेगा, जहाँ पर ये दीपिका पादुकोण जहाँ पे गिर के रो रही है, यहाँ पर नीचे सेम पैटर्न बना हुआ है। इससे ये समझ में आ रहा है कि एक ही सीन का अलग एंगल है। फिर सानिया मल्होत्रा जिस हॉस्पिटल में रो रही है, ये वही हॉस्पिटल होगा जहाँ आगे जाकर एसआरके अपने गर्ल गैंग के साथ हेडक्वार्टर जैसा बनाएगा। मतलब यहाँ से ही सारा काम वाम होगा उन लोगों का। मतलब कुछ ऐसा चीज होगा इसके अंदर जिसके लिए इस पूरे हॉस्पिटल को बहुत बार ट्रेलर के अंदर दिखा है। एंड यहाँ पर इन लोगों में से कोई घायल भी हो चुका है या हो सकता है किसी को कुछ हो गया हो जिसके सामने बैठ के ये सब रो रही है। अब कौन घायल है या कुछ हुआ है ऐसा ये तो नहीं पता, लेकिन यहाँ पे दीवार पे जो छह लिखा हुआ है ना, ये देखकर इस सीन के हॉस्पिटल के दीवार के जैसा लगा, इसलिए ये चीज भी कंफर्म है। उसके बाद भाई लास्ट वाला डिटेल जो सुनने के बाद तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। यहाँ पर देखो सीधे विक्रम राठौर वाला कैरेक्टर गांव के अंदर फाइट कर रहा है, लेकिन यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो विक्रम राठौर के हाथ में तुम्हें एक हथौड़ा देखने मिलेगा जो कि केजीएफ में रॉकी भाई के पास था। अब ये हो सकता है कोई कोइंसिडेंट हो या जानबूझ के डाला गया हो, मुझे नहीं पता, लेकिन जो रूमर था कि इस मूवी के अंदर ये इससे जुड़ी हुई कुछ चीजें ऐसी रहेंगी जो कि रॉकिंग स्टार के लिए एक ट्रिब्यूट की तरह होगा, तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये एकदम परफेक्टली फिट बैठता है। भाई तुम्हारे तरह मैं भी एसआरके को इस हथौड़े से लोगों को फोड़ते हुए देखना चाहता हूँ बस। अब भाई कुछ छोटे मोटे और भी डिटेल्स थे जिनको नजरअंदाज कर दिया मैंने, क्योंकि मूवी के लिए ना मूड बने रहना चाहिए। लेकिन तुम्हारे पास अगर कुछ ऐसा डिटेल हो जो मूवी के लिए इंटरेस्ट और बढ़ा दे तो भाई मुझे कमेंट करो ना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए जाना, एम करते हैं पांच लाइक का। बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।